नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NCERT के लाइव फोन इन कार्यक्रम में। हम हाजिर हैं Webinar on ICT tool लेकर और आप हमें इस वक्त देख रहे हैं हमारे YouTube channel पर NCERT OFFICIAL। अगर आपके पास कोई भी सवाल है किसी भी ICT tool से जुड़े हुए तो आप हमें भेज सकते हैं। फिलहाल आज इस क्लास में, इस सेशन में हम बातचीत करेंगे Jitsi पर। Jitsi क्या है? एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है Video Conferencing के लिए। हम मानते हैं Video Conferencing के लिए आजकल बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, लेकिन Jitsi क्यों खास है, क्यों ज़रूरतमंद है, क्यों आप सभी को इस्तेमाल करना चाहिए और आपकी आपके पास इसकी जानकारी क्यों होनी चाहिए, इस बारे में हम बातचीत करेंगे पाँच बजे तक अपने मेहमान के साथ। तो Jitsi से जुड़े हुए जो भी सवाल आपके मन में आते हैं तो आप हमें पूछ सकते हैं। चाहें तो हमें आम, हमारे YouTube channel के लाइव चैट बॉक्स में अपने सवाल लिख सकते हैं और हम तक पहुंचा सकते हैं। अगर चाहें तो आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल आईडी है हमारा training at the rate C I E T dot N I C dot I N. आपकी स्क्रीन पर भी है इस वक्त, तो आप नोट कर लीजिएगा। और अगर आप हमें फ़ोन करना चाहें तो हमारे टोल फ्री नंबर थोड़े से बदल गए हैं। मैं आपको बता देती हूँ, हमारा टोल फ्री नंबर है double eight double zero double four zero five five nine. एक बार फिर से दोहरा देती हूँ, आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पाँच पाँच नौ। तो आप हमें फ़ोन भी कर सकते हैं और हमारे जो मेहमान हैं उन्हें बहुत खुशी होगी आपके सभी सवालों का जवाब देकर। तो Jitsi पर हम बातचीत शुरू करने से पहले आइए मिल लेते हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर मेहराज अली। स्वागत है आपका सर।
जी नमस्कार।
सर हैं academic consultant C I E T N C E R T से। तो आइए पूछते हैं इनसे कि Jitsi आखिर है क्या। सर।
जी नमस्कार आपको, नमस्कार सभी दर्शकों को। अ, आज का जो हमारा Webinar है वो है Jitsi से संबंधित। Jitsi आप जैसा पिछला पूरा साल हमारा एक पेंडेमिक में गुजरा, एक एक बहुत ख़राब, एक बहुत बुरी महामारी के बीच गुजरा।
जी।
ऐसे में जितने भी देश के लगभग सभी देश, दुनिया के लगभग सभी देश जो है इस ऐसे हालात में फंस गए थे जिसमें उनका घर से निकलना तक मुश्किल हो गया था, लोगों से मिलना जुलना मुश्किल हो गया था, बातचीत तक मुश्किल हो गई थी।
हम्म। हम्म। जी।
ऐसे माहौल में हमने पाया कि हमें इसके लिए एक दूसरा रास्ता तलाशना था, एक ऐसा रास्ता जो बिना किसी की मौजूदगी के मौजूदगी को सिद्ध करता हो।
हमें एक ही बार में कई लोगों से मिलना मुमकिन कर सकता हो। जैसे कि हम सभी जानते हैं पेंडेमिक में हमें दूरी बना कर रखने को कहा गया, एक दूसरे के आसपास आने से मना किया गया। ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है तकनीक का उपयोग। तकनीक ऐसा माध्यम है, ऐसा रास्ता है, एक ऐसी वस्तु है जो हमें लोगों को आपस में दूर रहते हुए भी जोड़ती है, हम एक दूसरे के साथ संबंध स्थापित करने में सहायक होती है, अपनी बातों को जाहिर करने में सहायक होती है। उसी तरह से Video Conferencing इसका एक बहुत बेहतरीन माध्यम है। Video Conferencing के ज़रिए आप सामने यूँ आप ऐसा महसूस करेंगे कि जिस व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं वो आपके बिल्कुल सामने मौजूद है।
हम्म।
तो अब देखना ये है कि ऐसे माहौल में पिछले कुछ सालों के दौरान इसका प्रचलन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा था, लेकिन जिस तरह से पिछले साल ये चीज़ें हुई, जिस तरह से पेंडेमिक शुरू हुआ और जिस तरीके से महामारी ने अपने कदम फैलाने शुरू किए, लोगों को दूर रहना मजबूर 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 हो गए थे दूर रहने के लिए, तो ऐसे में उनको उनके पास बहुत कम ऐसे साधन थे जिनसे एक दूसरे जुड़ सके।
हम्म।
लेकिन कुछ कंपनियां थी जो इन चीज़ों के लिए बहुत कोशिश लगातार कर रही थी कि अगर ऐसी परिस्थितियां आ जाए, क्योंकि यूँ तो खैर हम कह सकते हैं कि ये पेंडेमिक के दौरान आया, लेकिन इसकी शुरुआत, इसकी तैयारी बहुत पहले से की जा रही थी। सिर्फ इस वजह से नहीं कि सिर्फ पेंडेमिक कभी कोई ऐसा दौर आएगा जिसमें महामारी आएगी, लोग इसमें मिलना जुलना बंद करेंगे, उसके बाद ही कुछ ऐसा शुरू किया जाएगा, नहीं, बल्कि यूँ सोचकर भी कि लोगों आजकल हम इतने व्यस्त हो गए हैं और हमारा पिछला पूरा दशक और इससे पहले का भी समय जो है लगभग पूरा बहुत व्यस्तता से गुजरा है।
जी।
तो ऐसे समय में हम उस व्यस्तता में में रहते हुए भी लोगों के साथ जुड़ सकें, उसके लिए Video Conferencing के लिए कई सारे ऐप्स बनाए गए।
हम्म। हम्म।
उनमें से एक ऐप्स है Jitsi ऐप। जैसा आप जानते हैं, आप लोगों ने गूगल मीट इस्तेमाल किया होगा, आपने जूम ऐप इस्तेमाल किया होगा, आपने माइक्रोसॉफ्ट मीट ऐप भी इस्तेमाल किया होगा।
हम्म।
ऐसे Jitsi भी एक Video Conferencing का ऐप है। तो अब जान अब हम समझते हैं, इस Webinar के थ्रू हम समझेंगे कि आखिर Jitsi ही क्यों, बाकी और वेब और इतने सारे एप्लीकेशन से वो क्यों नहीं।
हम्म। हम्म।
तो मैं बड़े कम शब्दों में अपनी भूमिका को समाप्त करते हुए मैं प्रेजेंटेशन स्टार्ट करता हूं और आपको बताता हूं कि आखिर कैसे Jitsi अन्य एप्लीकेशन से फ़ायदेमंद है।
जी।
Jitsi Video Conferencing के लिए एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। यूँ तो खैर हमारे हम आम आमतौर पर हम देखते हैं कि हमारे पास कई सारे एप्लीकेशन मौजूद हैं। जैसे आप देख सकते हैं कि गूगल मीट है, जूम ऐप है, माइक्रोसॉफ्ट टीम है। अब इसके बारे में थोड़ा बहुत हम भूमिका के रूप में जान लेते हैं। जैसे गूगल मीट है, आपने बहुत हद तक लोगों ने गूगल मीट को इस्तेमाल किया, अभी भी कई सारी संस्थान गूगल मीट के ज़रिए मीटिंग्स हो रही हैं, कॉन्फ्रेंसेस हो रहे हैं।
इसके अलावा जूम ऐप है। जूम ऐप हालांकि पेंडेमिक में गूगल मीट से भी ज़्यादा पॉपुलर रहा, अधिकतर लोगों ने जूम ऐप पर अपनी Video Conferencing वगैरह को किया था। इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप है। लेकिन इन तीनों ऐप में एक कमी है जो Jitsi को इनसे ऊपर कर देती है। सबसे बड़ी जो ज़रूर, सबसे बड़ी जो खासियत है Jitsi की इन तीनों के मुकाबले में, वो है कंटेस्टेंट्स को लेकर के, यानी इसमें प्रतिभागियों की संख्या की कोई सीमा नहीं है। मैं आपको बताना चाहूँगा, आप एक टीम के दौरान एक मीटिंग के लिए आप कितने लोगों को एक साथ जोड़ सकते हैं। गूगल मीट आपको अधिकतर सत्तर लोग, सत्तर से अस्सी लोगों को ऐड करने की इजाज़त देता है। जूम ऐप आपको सौ से अधिक लोगों को जोड़ने की क्षमता <clears throat> सौ से अधिक लोगों को जोड़ने की अनुमति नहीं देता। माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप भी सौ से अधिक लोगों को नहीं जोड़ता। लेकिन अगर आप Jitsi इस्तेमाल कर रहे हैं तो Jitsi में आप एक बार में हज़ार, दो हज़ार जितने भी आप कंटेस्टेंट चाहते हैं, जितने भी पार्टिसिपेंट चाहते हैं, उतने लोगों को आप इसमें जोड़ सकते हैं। अगले, अगले इसमें देखते हैं हम कि अब इस तरीके से जो है <clears throat> Jitsi क्या है। अब मोटे तौर पर जानना चाहेंगे Jitsi आखिर है क्या, तो ये एक open soft, open source software है जो कि आपको मुफ्त भी मिल सकता है और पेड वर्जन भी इसका मौजूद है। मुफ्त में आपको बेसिक वर्जन मिलेगा जिसमें आपको साधारणतः वीडियो कॉल और Video Conferencing कर सकते हैं, लेकिन एडवांस फीचर्स की आपको ज़रूरत है तो ऐसे में आपको उसका पेड वर्जन ख़रीदना होगा जिसमें आपको अतिरिक्त ऑप्शन और मिल जाते हैं। इसके अलावा इसके माध्यम से एक बड़े समूह के साथ आप बातचीत कर सकते हैं, आप इनके साथ जुड़ सकते हैं, अपनी बातें शेयर कर सकते हैं, सामने वाले की ज़रूरतों को जान सकते हैं, उनको शिक्षित कर सकते हैं, उनका मार्गदर्शन कर सकते हैं। अच्छा, अब जानते हैं कि कैसे पहुँचे हम Jitsi तक, आखिर Jitsi का इस्तेमाल कैसे कर पाए हम, कैसे प्राप्त करें Jitsi को। तो Jitsi को प्राप्त करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है Jitsi को मोबाइल ऐप द्वारा। अगर आप Jitsi को मोबाइल से करना चाहते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि आपके पास मोबाइल की उसमें एप्लीकेशन होनी चाहिए। हालांकि वो आपको वेब के थ्रू भी एक्सेस देता है, लेकिन बहुत बेहतर होता है अगर आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं तो एप्लीकेशन का इस्तेमाल करें। दूसरा ऑप्शन होता है इसमें, दूसरा तरीका है लैपटॉप तथा कंप्यूटर से लिंक या वेबसाइट के द्वारा। अगर आपके पास लैपटॉप उपलब्ध है, कंप्यूटर उपलब्ध है, तो आप उसमें लिंक या वेबसाइट पर जा कर के बड़ी ही आसानी से, बहुत ही आसान स्टेप्स के साथ आप Jitsi का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, कैसे करें Jitsi के माध्यम से ऑनलाइन शिक्षण अथवा सम्मेलन? अब ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि हम शिक्षण के लिए बहुत ज़रूरी होता है। यूँ तो चलिए आप सम्मेलन कर सकते हैं, आप कॉन्फ्रेंसेस वगैरह कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़रूरी हो जाता है ऐसे में ऑनलाइन शिक्षण करना। शिक्षण के लिए बहुत ज़रूरी है कि अध्यापक के समक्ष जो विद्यार्थी है वो मौजूद हो, लेकिन आज जैसे हालात हैं और <clears throat> मुमकिन है कि ऐसा फिर कभी हो सकता है, तो उसकी तैयारी के लिए ही हमें खुद से इसको तैयार रखना होगा ऐसी परिस्थितियों के लिए। तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि विद्यार्थी के समक्ष शिक्ष-, शिक्षक मौजूद हो और शिक्षक के समक्ष विद्यार्थी मौजूद हो।
Jitsi ऐप हमें इस इस संदर्भ में बहुत बेहतर जो है टूल लगता है। इसका कारण ये है कि इसमें हम आप पूरी कक्षा को के साथ साथ पूरे विद्यालय को जोड़ सकते हैं। आप एक जूम, एक गूगल मीट आप करते हैं अगर, तो उसमें आपके पास जो है पार्टिसिपेंट्स की और जो है उपयोगकर्ताओं की सीमाएँ होती हैं, जिस वजह से आप एक कक्षा के साथ आप मीटिंग कर सकते हैं, दो कक्षा के साथ मीटिंग कर सकते हैं। फॉर सपोज आप सोचिए कि अगर किसी विद्यालय के प्रिंसिपल को कोई अनाउंसमेंट करनी हो और उसके लिए वो सभी परिवारों को, विद्यार्थियों के परिवारों को जोड़ना चाह रहा हो, तो गूगल मीट, जूम ऐप या माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप में जोड़ना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में सबसे बेहतर जो एप्लीकेशन है वो है Jitsi. Jitsi एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है ताकि एक ही बात एक ही समय में हज़ारों लोगों तक पहुंचाई जा सके। इसके अलावा <clears throat> अगर आप इस तक पहुंचना चाहते हैं, आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो सबसे ज़रूरी है कि सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप या कंप्यूटर से इसके लॉगिन पेज पर जाएंगे। जैसे आप लॉगिन पेज पर पहुंचते हैं तो आपको उसमें ये होम पेज नज़र आएगा। इस होम पेज पर आप देख रहे होंगे <clears throat> यहाँ पर एक बॉक्स है। इस बॉक्स के अंदर आप अपने टीम का विषय लिख सकते हैं कि आखिर जिस भी विषय पर आप टीम करना चाहते हो, क्योंकि मुमकिन है कि अगर मान लीजिए आप विद्यालय नहीं जा पा रहे हैं तो अध्यापक या प्रिंसिपल किसी तरह की पाठ्यचर्या का निर्माण करते हैं और उन्हें अलग-अलग कक्षाओं में देना चाह रहे हैं, तो ऐसे के लिए उसको आवश्यक है, क्योंकि लिंक में आप एक-एक वर्ड को तो ढूंढ नहीं पाएंगे, तो उसके लिए बहुत आसान हो जाता है कि अगर विषय का नाम आपको सामने दिख जाए तो आप सीधे उसी लिंक पर जा सकते हैं, या किसी अध्यापक द्वारा एक ही कक्षा की आठ पीरियड को अगर उसे विभाजित करना और आठ लिंक दिए गए हों या एक ही लिंक दिया गया हो, तो उसके लिए आठ विषय अगर हों तो विद्यार्थी के लिए आसान हो जाता है कि वो पर्टिकुलर किसी एक विषय पर आराम से चला जाए और फिर उसका इस्तेमाल करे। तो इस तरह यहाँ पर आप अपना विषय का नाम लिख करके इस आगे प्रोसीड कर सकते हैं। जैसे आप स्टार्ट मीटिंग पर जाते हैं, आपके लिए एक लिंक तैयार हो जाए, आप देख सकते होंगे इसमें मीट जिट डॉट करके एक लिंक तैयार हो गया है। यहाँ पे साइड में इसके कॉपी का बटन है, आप इसको लिंक को कॉपी करके WhatsApp वगैरह ग्रुप पे शेयर कर से आप उसको जोड़ सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर जिसने भी यह टीम यह मीटिंग तैयार की वह अपना यहाँ पर नाम ज़रूर डालेगा, और इवन सिर्फ वही व्यक्ति नहीं जिसने मीटिंग को तैयार किया है, बल्कि वह भी जो इस मीटिंग में जुड़ेगा उसे भी अपना यहाँ नाम देना आवश्यक हो जाएगा। अन्य जितने भी हमारे पास गूगल ऐप्स हैं, जैसे हमारे पास गूगल मीट है, हमारे पास जूम ऐप है, तो इनमें क्या होता है कि आपका जीमेल में आपने जो नाम रखा होगा आपके उस ऑटोमेटिकली वो नाम को कंसीडर कर लेता है। यहाँ पर आपको वो आप, आपको वह नाम उपलब्ध कराने का मौका देता है जिससे आप विद्यालय में पहचाने जाते हैं। संभव होता है किसी बच्चे का निकनेम हो सकता है, हो सकता है उसने अपनी मेल आईडी, उसके परिवार ने मेल आईडी उसके निकनेम से बनाई हो, तो ऐसे में विद्यालय में उसका जब वो मीटिंग में ऐड होगा तो उसका विद्यालय में उसका निकनेम सामने आता है। तो उससे बेहतर है कि उसका जो वास्तविक नाम है बच्चे उस नाम को या अध्यापक उस नाम से उसको जानते हैं तो वही नाम उनके सामने आए, तो ऐसे में हमें उनको यह नाम वहाँ पर लिखना आवश्यक हो जाता है। इसके बाद आप मीटिंग ज्वाइन कर लेते हैं। ज्वाइन करने के बाद आप इस तरह का पेज आपके सामने आता है।
अब हम चर्चा करते हैं कि आखिर इस पेज पर आपको किस, कितने तरीके के फीचर्स मिलते हैं, कितने तरीके के ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं पेज में आपका यह है चैट करें। यहाँ जैसे आप क्लिक करेंगे, आप मीटिंग के दौरान कुछ बात कहना चाहते हो, अपना संदेश देना चाहते हो, तो आप यहाँ से संदेश दे सकते हैं। आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ तक कि जो भी आपके अतिरिक्त कोई अन्य व्यक्ति भी या कोई अन्य पार्टिसिपेंट भी, प्रतिभागी भी अगर कोई बात कह रहा होगा या कुछ टाइप कर रहा होगा तो वह आपको दिखाई देगा। या अध्यापक सभी के लिए कोई बात कहना चाह रहा हो तो वह चैट के माध्यम से अपनी बात को वहाँ पर रख सकते हैं। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर है स्क्रीन शेयर करना। अगर आपको लगता है कि कि आपको के कंप्यूटर में या आपके लैपटॉप में कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो आपको और बाकी प्रतिभागियों को दिखानी है, तो ऐसे में आप स्क्रीन को शेयर करके सीधे उस पेज को ओपन करके आप उनको डायरेक्ट दिखा सकते हैं। हाथ उठाएं, यह हैंड रेज का एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। इस, इस एप्लीकेशन में अन्य एप्लीकेशनों के मुकाबले ये एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। अन्य एप्लीकेशन में पार्टिसिपेंट को म्यूट करना होता है स्वयं से, लेकिन यहाँ पर जो है ऑप्शन दिया जाता है कि जिसने मीट मीटिंग को तैयार किया है या जो भी हेड है वो उस मीटिंग में उसमें जो है उसको माइक को, किसी प्रतिभागी के माइक को बंद कर सकता है या उसको बोलने से रोक सकता है। ऐसे में आपके पास हैंड रेस का ऑप्शन आता है। जैसे आप हैंड रेस हाथ उठाए पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करते ही स्क्रीन पर एक हाथ का साइन आ जाता है, जिससे सामने पता चलता है कि यह व्यक्ति या यह पार्टिसिपेंट कुछ कहना चाहते हैं। ऐसे में वह जो है आपको अनम्यूट करके आपकी बात को सुन लेते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन आप देखेंगे, यहाँ पर म्यूट का ऑप्शन है। इसके अलावा मीटिंग को छोड़ने के लिए अगर आप इसे लीव करना चाहते हैं तो क्लिक कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन है कैमरा स्टार्ट या बंद करने के लिए, आप चाहते हैं कि आप किसी को नज़र ना आए तो आप उसे बंद कर सकते हैं। इसके बाद देखेंगे आप आगे और तीन और ऑप्शन नज़र आएंगे आपको, जिसमें पहला है अन्य प्रतिभागियों को जोड़ना। जाहिर है जब आप मीटिंग करेंगे तो किसी एक व्यक्ति के साथ नहीं करेंगे, एक से अधिक लोगों के साथ करेंगे, उसका उसके लिए आपको उनको जोड़ना होगा। हालांकि स्क्रीन में ऊपर भी आपको ऐड का एक पॉपअप नज़र आ रहा होगा। इसके अलावा भी नीचे एक ऑप्शन दिया गया है, जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति अगर जुड़ जाता है तो ऊपर का पॉपअप पॉपअप जो है वो हट जाएगा और नीचे का पॉपअप रहेगा। मतलब एक व्यक्ति के अलावा और किसी को आप जोड़ने जा रहे हैं तो फिर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर काम आता है। जैसा आप ऐड पार्टिसिपेंट करते हैं तो आपको ये एक नया ऑप्शन नज़र आता है क्लिक करते ही। इसमें आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जिसमें पहला ही ऑप्शन पे आपको दिखाई देगा कि पूरा आपकी मीटिंग का लिंक दिया गया है। लिंक की साइड में आप देख रहे होंगे यहाँ पे कॉपी करने का ऑप्शन है। आप लिंक को वहाँ से कॉपी कीजिए। कॉपी करके आप चाहें तो इसको जीमेल के ज़रिए शेयर कर सकते हैं, आप इसको गूगल के ज़रिए शेयर कर सकते हैं, आप इसको आउटलुक आउटलुक आईडी के ज़रिए शेयर कर सकते हैं, आप इसको याहू आईडी के ज़रिए भी शेयर कर सकते हैं। इस तरीके से आप एक बार में कई लोगों को इसे भेजकर मीटिंग में उनको साथ में जोड़ सकते हैं।
अगला ऑप्शन आता है सुरक्षा विकल्प। बहुत ज़रूरी है सुरक्षा विकल्प, इसके इसीलिए क्योंकि जिस तरीके से पिछले वर्ष हमने देखा कि जूम ऐप बहुत तेज़ी से प्रसिद्ध हुआ था, लेकिन जूम ऐप के, के कुछ ही समय बाद जूम ऐप के ऊपर बैन लगा दिया गया था।
जी। जी।
उसका बैन लगाने का कारण यही था कि उसके अंदर सुरक्षा की बहुत सारी खामियां थी।
जी।
आप जूम ऐप का इस्तेमाल करते हुए जिस भी तरह का कंटेंट आप शेयर कर रहे हैं, आप जो भी बात ग्रुप में कर रहे हैं, वो सारी बातें जो है जूम ऐप स्टोर करता था।
हम्म। हम्म।
ऐसे में ज़रूर मुमकिन था कि वो आपकी पर्सनल चीज़ों को, पर्सनल बातों को, आपकी डिवाइस में उपलब्ध चीज़ों को भी वो स्टोर करके सेल आउट कर सकता था, बेच सकता था या उसका गलत इस्तेमाल हो सकता था।
हम्म।
तो इसीलिए कई देशों में, इवन कनाडा में भी और इसके अलावा भी कई देश हैं जहाँ पर जूम ऐप को बैन कर दिया गया था।
जी।
तो इस मामले में Jitsi एक बेहतर ऐप है जहाँ पर आपको सिक्योरिटी के बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। हम देखते हैं इसमें सुरक्षा विकल्प में क्या आता है। सुरक्षा विकल्प जैसे आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने सुरक्षा के ये सारे ऑप्शन आते हैं, जिसमें सबसे पहला जो ऑप्शन आप देख रहे होंगे, lobby mode has a protect your meeting by only allowing people. मतलब कई बार होता है कि आपने एक बार लिंक शेयर कर दिया, शेयर करने, शेयर करने के बाद व्यक्ति बस लिंक को क्लिक करेगा और उसमें वो ऐड हो जाएगा।
हम्म। जी।
लेकिन इसमें आप उसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि अर्थात इसको क्लिक करने के बाद, जैसे आप इसको ग्रीन कर देते हैं, ग्रीन करने के बाद कोई भी पार्टिसिपेंट बिना एडमिन की मर्जी के उसे ऐड नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म। तो मतलब जब वो ऐड करेगा खुद को तो एडमिन को कोई नोटिफिकेशन आएगा और फिर एडमिन उन्हें एडमिट करेगा, ऐसा?
जी, जैसे ही कोई प्रतिभागी लिंक पर क्लिक करता है, उसके एडमिन के सामने पेज पर उसकी परमिशन का एक पॉपअप आ जाता है।
हम्म। अच्छा।
जैसे ही वो उसको एग्री करता है, उसके बाद वो ऐड हो जाता है।
हम्म।
ठीक है, अगला ऑप्शन इसमें हम देखते हैं कि आप इसमें चाहें तो पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एडमिन ने कई सारे लोगों को लिंक भेजा है और वो जानता है कि उसके पास इतना समय नहीं है कि एक एक प्रतिभागी को ऐड करे, तो वो पहला ऑप्शन जो है वो डिसेबल करके वो दूसरे ऑप्शन में पासवर्ड सेट कर देता है।
हम्म। हम्म।
इस तरह जैसे वो जितने लोगों को लिंक भेजेगा वो साथ में पासवर्ड भी भेजेगा, और जैसे ही सामने वाला प्रतिभागी अगर उसे उसमें ऐड होना है तो वो लिंक पे क्लिक करेगा और सीधे पासवर्ड डाल करके वो मीटिंग में ऐड हो जाएगा।
हम्म। अगर अ, मान लीजिए उन्होंने इतने सारे लोगों को लिंक भेजा है और कोई ऐसा है जिसे एडमिन नहीं जानता और उसने भी एडमिशन ले लिया है और वो आ गया है मीटिंग में, तो क्या उसे एडमिन के पास एक राइट है कि वो उसे निकाल सके?
हम्म। जी, मैं अभी आगे इस पर और चर्चा करूंगा।
जी।
एडमिन के पास इस इस एप्लीकेशन के माध्यम से ऐसे बहुत सारे अधिकार हैं जो बाकी एप्लीकेशन नहीं देते हैं।
ठीक है।
ठीक है, अगर कोई ऐड भी होता है, यूँ तो खैर कोई अगर पासवर्ड देना भी चाहेगा तो वो ये समझेगा कि ज़ाहिर है ही पासवर्ड शेयर हो सकता है, तो उसी विषय के हिसाब से, कंटेंट के हिसाब से ही वो उसको शेयर, अगर उसे लगता है कि ऐसे कंटेंट हैं जो मुश्किल हो सकते हैं या समाज के लिए सही नहीं हो सकते या मीटिंग के लिए सही नहीं हो सकते हैं, तो उन कंटेंट के लिए वो बेहतर पासवर्ड देने के बजाय परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेगा, ताकि सिर्फ सीमित व्यक्ति ही इसको ज्वाइन कर पाए।
जी। हम्म। हम्म।
ठीक है।
जी।
इसके अलावा इसमें आप देख लेंगे एंड टू एंड एनक्रिप्टेशन का इसमें ऑप्शन आता है ताकि आपकी जो भी बातें हैं वो सारी सेफ रहे, वो और किसी और व्यक्ति तक न पहुंचे।
हम्म।
इसके बाद तीसरा जो विकल्प है वो बहुत महत्वपूर्ण है। जैसे आप तीसरे विकल्प पे क्लिक करते हैं, आपके सामने ये सारे ऑप्शन नज़र आते हैं। इसमें हम पहला ऑप्शन देखते हैं, आप चाहें तो अपना इसमें नाम बदल सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया प्रोफाइल आप चेंज कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरे पर क्लिक करने पर जैसा आप करते हैं तो इसमें आप मैनेज वीडियो क्वालिटी, कई बार होता है कुछ बच्चे हमारे जैसे माहौल, हमारे जिस तरह हमारे देश का माहौल है या जिस तरह से हमारे देश की परिस्थिति है, बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जिनके पास मोबाइल कनेक्शन नहीं है, यदि है भी तो उनके पास मोबाइल का इंटरनेट की सुविधा अच्छी तरह से उपलब्ध नहीं है, तो ऐसे में उनको कम गुणवत्ता वाला इंटरनेट प्राप्त होता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कम, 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 कम गुणवत्ता का अगर नेटवर्क होगा उनके पास और अगर वो किसी जैसे गूगल मीट्स अगर वो करते हैं और उनके पास क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वीडियो भी अच्छी नहीं आती है और वो कनेक्शन बार-बार बीच में टूटता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर Jitsi आपको एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन देता है कि आप अपनी वीडियो की क्वालिटी को मैनेज कर सकते हैं। कि जैसे मान लीजिए कि आपका डाटा अच्छा नहीं आ रहा है तो आप क्वालिटी को हल्की कर लें ताकि वो आसानी से शेयर किया जा सके।
हम्म। हम्म।
तीसरा ऑप्शन आप देख रहे हैं कि व्यू फुल स्क्रीन, आप चाहते हैं पूरे डिस्प्ले पर नजर आए तो उसके लिए क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहते हैं कि आप इस जो भी वे, Webinar हो रहा है या जो भी मीटिंग हो रही है वो लाइव हो, सारी दुनिया उसको देखे, तो आप इसको लाइव पे क्लिक करके इसको लाइव Facebook पे कर सकते हैं, लाइव YouTube से कर सकते हैं, इसको लाइव आप स्ट्रीम भी कर सकते हैं साथ में।
हम्म। हम्म।
इसके बाद जो ऑप्शन आता है स्टार्ट रिकॉर्डिंग, आप चाहते हैं जो मीटिंग हो रही है वो रिकॉर्ड हो, वो बाद में सुरक्षित रहे ताकि फ्यूचर भविष्य में भी कभी इसकी ज़रूरत पड़े तो हम उसको देख सकें, तो उसके लिए आप वीडियो को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। तो ये एडमिन कर सकता है या फिर पार्टिसिपेंट्स भी रिकॉर्ड कर सकते हैं?
जी, ये जो विकल्प है ये पार्टिसिपेंट के पास भी होता है।
अच्छा।
अमूमन आप देखते होंगे गूगल मीट पे भी एडमिन उसको रिकॉर्ड रखता है और एडमिन जब रिकॉर्ड कर लेता है तो रिकॉर्ड उसको शेयर करता है, रिकॉर्डेड वीडियो को।
जी। जी।
लेकिन यहाँ पर पार्टिसिपेंट के पास भी ऐसा ऑप्शन है कि वो इस मीटिंग को रिकॉर्ड कर सके और उसे सुरक्षित रख सके। इससे एडमिन की भी जिम्मेदारियाँ थोड़ी कम हो जाती हैं।
लेकिन इससे तो सेफ्टी सिक्योरिटी का रिस्क बढ़ नहीं जाता, क्योंकि अगर कोई फेक पार्टिसिपेंट आ जाता है तो वो भी रिकॉर्ड करके उसका गलत इस्तेमाल कर सकता है।
जैसा मैंने आपको पहले बताया, अगर कोई फेक पार्टिसिपेंट ऐड होता है तो उसकी सूचना पहले ही एडमिन को मिल जाती है, तो वो उसे टीम से निकाल भी सकता है।
हम्म। अच्छा। ठीक।
उसके पास है ये ऑप्शन, मैं आगे आपको बताऊंगा इसमें। तो वो बड़ी आसानी से उसको निकाल सकता है, उसको म्यूट कर सकता है, उसके अधिकारों को भी रोक सकता है।
ठीक है।
Jitsi में ऐसे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको।
जी।
इसके अलावा आप देखेंगे आगे शेयर अ YouTube वीडियो। ऐसा आप कभी आप कई बार होता है कि कक्षा में पढ़ाते समय अध्यापक जो है वो बहुत बार कई सारे वीडियो का इस्तेमाल करता है ताकि बच्चों को अच्छी तरह समझ आए।
हम्म। हम्म।
अब बच्चे को अच्छी तरह समझ आने के लिए कई बार तो उसके सिस्टम में वीडियो मौजूद नहीं है, उसने कुछ इंटरनेट से कुछ कंटेंट प्राप्त किया है और उसको उसने डाउनलोड किया है और वो उसकी YouTube वीडियो के स्टोरेज में सेव है।
हम्म।
अब ऐसे में वो उसे डाउनलोड भी नहीं कर सकता और ना ही उसको वो शेयर कर सकता है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए Jitsi आपको एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन देता है कि आप YouTube में डायरेक्ट जा करके अपनी डाउनलोडेड वीडियो को शेयर कर सकते हैं।
हम्म।
ठीक है, इसके अलावा एक और ऑप्शन है हमारे पास बहुत बेहतरीन, वो है ब्लर माय बैकग्राउंड।
ठीक है।
आपने देखा होगा, आप चाहे गूगल मीट इस्तेमाल करें चाहे जूम इस्तेमाल करें, आप जिस परिस्थिति में हैं आपको वैसा ही सब नज़र आने वाला है।
जी।
लेकिन Jitsi आपको एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन देता है कि आपके बैकग्राउंड में क्या है वो उसको ब्लर कर देगा, वो सिर्फ आपको फोकस करेगा।
हम्म।
ये ऑप्शन सभी पार्टिसिपेंट्स के पास होता है, सभी प्रतिभागियों के पास होता है, वो चाहे तो अपने बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। इसके बाद ये एक इम्पॉर्टेंट जो ऑप्शन है वो है सेटिंग का। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करते हैं आपके सामने ये ऑप्शंस आते हैं। आप यहाँ देखेंगे सबसे पहला ऑप्शन है डिवाइस का। आप क्या चाहते हैं डिवाइस में कि कैमरा, माइक्रोफोन, आउटपुट, ऑडियो ये सारा रहे, तो आप उनको कस्टमाइज़ कर सकते हैं कि आप क्या-क्या आप स्टार्ट करें और क्या-क्या आप उसको हाइड करना चाहते हैं।
हम्म।
इसके अलावा प्रोफाइल है, मैंने जैसा बताया प्रोफाइल में अपनी आईडी और नेम वगैरह डाल सकते हैं। इसके अलावा कैलेंडर है। मुमकिन है कि जैसे आज कोई अगर कक्षा हो गई, अगली कक्षा कब होने वाली है इसके लिए आप कैलेंडर सेट कर सकते हैं।
जी।
तो वो ऑटोमेटिकली बच्चे के पास एक कैलेंडर मिल जाएगा और उसे पता होगा कि मेरी ये क्लास अगली कक्षा कब होने वाली है। तो इस तरह यहाँ पर आप उसे कैलेंडर बनाकर उसको शेयर कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए बहुत ज़रूरी कि आपके पास जीमेल या माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट हो, तभी आप शेयर कर पाएंगे।
जी। ठीक है।
इसके अलावा अगला आता है मोर। इसके अंदर आप जो है, अ, मीटिंग की स्क्रीन को एनेबल करना चाहते हैं, म्यूट करना चाहते हैं, तो उसके अलग-अलग ऑप्शन हैं इसके अंदर आपको। अगला ऑप्शन आता है हमारे पास म्यूट एवरीवन। हम, अ, अमूमन हमने देखा है कि गूगल मीट इस्तेमाल करते हुए या जूम ऐप इस्तेमाल करते हुए सभी प्रतिभागी को अगर कुछ कहा जाता है कि आप कहिए, किसी को कुछ कहना है तो कहिए, या मीटिंग के दौरान भी कई बार बैकग्राउंड में किसी का माइक जो है वो खुला रह जाता है या वो अनम्यूट रहता है, तो बैकग्राउंड में उसकी आवाज़ें आने लग जाती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस ऐप में एडमिन के पास ये अधिकार है कि वो सभी पार्टिसिपेंट को या पर्टिकुलर पार्टि-, पार्टिसिपेंट्स के प्रतिभागियों की है, अ, जो म्यूट और अनम्यूट उनको कर सकता है। उसके पास ये क्षमता है, उसके पास ये ऑप्शन है।
हम्म।
अदर बाकियों में ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता है।
जी।
ठीक है, इसके बाद है स्पीकर स्टैट्स। स्पीकर स्टैट्स में आप ये देख पाएंगे कि एक प्रतिभागी ने एक समय में कितना वक्त लिया है अपनी बात रखने में, या आप उसको लिमिटाइजेशन भी कर सकते हैं कि आपको सिर्फ पाँच मिनट कहना है तो उसके पाँच मिनट का आप उसको लिमिट सेट कर सकते हैं। इसमें लिमिट सेट करके कर देंगे तो ऐसे में प्रतिभागी जो बोल रहा होगा, जो अपनी बात कह रहा होगा, उसे पता होगा कि उसे अब सीमित समय के अंदर अपनी सारी बात को कह देना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसा आप इस पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपको ऑप्शन आ जाता है।
हम्म।
अगला एंड मीटिंग है, आप मीटिंग को एंड कर सकते हैं।
हम्म।
इसके बाद है लीव feedback, आप मीटिंग के लिए जैसे क्लिक करके आप उसमें feedback दे सकते हैं, एक से पाँच तक रेटिंग्स हैं इसके अंदर, रेटिंग दे सकते हैं।
हम्म।
इसके बाद आता है व्यू शॉर्टकट्स।
ये बटन, ये जो ऑप्शन है ये थोड़ा टेक्निकल है। प्रतिभागियों को इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि Jitsi की बहुत अच्छी डीप जानकारी हो, क्योंकि ये जो ऑप्शन आपको मिलेगा इसमें आपके जो कीबोर्ड है वह काम कर रहा होगा। कीबोर्ड जब काम करेगा तो आपको पता होना चाहिए कि अगर आप किसी कोई एल का कोई कीवर्ड अगर सेलेक्ट कर रहे हैं या आप के सेलेक्ट कर रहे हैं तो उससे क्या शॉर्ट कमांड जाने वाली है। तो ये पता होने के लिए आपको इसमें बहुत ज़्यादा टेक्निकल चीज़ों को, टर्म्स को बहुत गहराई से जानना होगा। हालांकि ये बहुत ज़्यादा पेचीदा नहीं है, लेकिन अगर आप इसको इस्तेमाल पहली बार इस्तेमाल करेंगे तो ज़ाहिर है परेशानी आपको देखने को मिल सकती है।
हम्म।
इसके अलावा जो लास्ट में आता है, इसके और भी अगर आपको लगता है कि कुछ ज़रूरत है आपको मदद की, तो आप हेल्प पे क्लिक करके आप इसके लास्ट में जा सकते हैं। आप इसके वेब के थ्रू, इसके डायरेक्ट आप इसके कस्टमर केयर के साथ लाइव चैट करके अपनी ज़रूरतों को, अपनी परेशानियों को साझा कर सकते हैं।
जी।
और ये मैंने जैसा स्पीकर स्टैट्स बताया, स्पीकर स्टैट्स है।
ओके। तो जैसा कि आपने बताया कि Jitsi बाकी ऐप से बेहतर है, तो आप कहेंगे बच्चों को एडवाइस करेंगे कि उन्हें ये Jitsi इस्तेमाल करना चाहिए और गूगल मीट और जूम नहीं इस्तेमाल करना चाहिए?
नहीं, मैं ऐसा रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप केवल Jitsi इस्तेमाल करें, बाकी इस्तेमाल न करें, क्योंकि सभी चीज़ों के अपने अपने फ़ायदे नुकसान होते हैं।
हम्म।
जिस तरीके से Jitsi के अपने फ़ायदे हैं, मुमकिन है उससे कुछ नुकसान भी हो। जैसा मे, मेरे इस्तेमाल करने के द्वारा मुझे इस तरह की कोई परेशानी कभी आई नहीं, क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, भारत में नहीं है।
हम्म। हम्म।
भारत के बाहर बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल होता है।
हम्म।
YouTube पर इसके बहुत सारे ट्यूटोरियल्स आपको मिल सकते हैं। भारत में बहुत ज़्यादा पॉपुलर गूगल मीट पॉपुलर है, माइक्रोसॉफ्ट टीम पॉपुलर है, दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसी इतनी बड़ी संस्था भी गूगल मीट पर कार्य करती है, जामिया मिलिया या वर्धा यूनिवर्सिटी, कई सारी यूनिवर्सिटी हैं जो गूगल मीट पर इस्तेमाल करती हैं।
जी। हम्म। हम्म।
बहुत कम लोग हैं Jitsi का इस्तेमाल कर पाते हैं। लेकिन अगर मेरी राय में अगर कोई अध्यापक ऑनलाइन कुछ अगर करना चाह रहा है, ऑनलाइन बच्चों की कक्षा लेना चाह रहा है, तो मेरी राय उनसे यही है कि वो Jitsi का बढ़कर प्रयोग करें।
हम्म। हम्म।
कोशिश करें कि Jitsi पे पहले आएँ, क्योंकि Jitsi से आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, बहुत सारे विकल्प मिलते हैं इस पर कार्य करने के, इंटरेक्ट करने के। आपको मौका मिलता है बच्चों से सीधे एक एक बार में आप एक बच्चे से सवाल कर सकते हैं, पूरी कक्षा को अपने उस बच्चे की बातों को सुना सकते हैं, आप कक्षा को आसानी से वो कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म।
बहुत मुश्किल होता है अगर आप छोटी कक्षा की प्री प्राइमरी या फिर माध्यमिक कक्षा के बच्चों के साथ आप डील कर रहे हो तो बच्चे थोड़ा शोर वगैरह कर रहे होते हैं, बैकग्राउंड में नहीं सुन रहे होते हैं। ऐसे में उन बच्चों को म्यूट करने के लिए, ताकि वो चुप रहें और जो जिस बच्चे को ज़रूरी है बोलना वो बोल सके, ऐसे आपको छूट इसमें मिलती है। आप स्क्रीन शेयर करने के इसमें बहुत अच्छा ऑप्शन है कि आप स्क्रीन शेयर करते हुए आपको साइड में पॉपअप में आपकी भी वीडियो नज़र आएगी। गूगल मीट में ये सुविधाएं नहीं मिल पाती हैं आपको।
जी।
इससे बच्चों को पता चलता है कि हमारे साथ इंटरेक्ट कर कौन रहा है। तो जैसे वो स्क्रीन शेयर करेंगे, साइड में जो वक्ता है, जो स्पीकर है, वो भी साथ में उसका भी इमेज आएगा, तो पता चलेगा कि ये जो शेयर किया जा रहा है वो किसके द्वारा किया जा रहा है।
हम्म। हम्म। ओके।
सर एक और नुकसान है बाकी सभी ऐप्स में, तो मैं पूछना चाहूँगी कि क्या ये Jitsi उससे बेहतर है? अ, अगर हमारे पास इंटरनेट नहीं होता है तो हम गूगल मीट या ज़ूम का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, तो अगर हम Jitsi की बात करें तो क्या हम इसे ऑफलाइन इस्तेमाल कर सकते हैं?
अ, नहीं मैम, ऑफलाइन तो इसका मुश्किल है क्योंकि ये पूरा इंटरनेट से बेस है, इंटरनेट आधारित है।
हम्म।
बिना इंटरनेट कनेक्शन से आप किसी और के साथ जुड़ नहीं पाएँगे, तो इसके लिए बहुत, जिस तरह बाकियों के लिए ज़रूरी है वैसे इसके लिए भी, इसके लिए भी ज़रूरी है।
अच्छा। अच्छा, चाहे हम उसे फ़ोन में डाउनलोड करें चाहे लैपटॉप में।
बिल्कुल, इंटरनेट तो भी, हाँ ये है, आपको ये बहुत अच्छी सुविधा देता है कि इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप टू जी इस्तेमाल कर रहे हैं, आप थ्री जी इस्तेमाल कर रहे हैं, आप फोर जी इस्तेमाल कर रहे हैं या आप वाईफाई कनेक्शन पर हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हम्म।
वीडियो की क्वालिटी को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इससे आप कनेक्टेड भी रहेंगे और आपकी वीडियो में, आपसे बातचीत में, आपकी वार्तालाप में किसी तरह का कोई खलल भी नहीं आएगा।
जी। जी। सर अगर हम बात करें कि जिस Jitsi के माध्यम से एक समय में जैसे आपने बताया कि कोई भी लिमिट नहीं है, तो मतलब 100 तो बाकी लोग देते हैं, बाकी सॉफ्टवेयर्स देते हैं, तो उसमें हज़ार दो हज़ार भी पार्टिसिपेंट्स ज्वाइन कर सकते हैं।
जी, जहाँ तक मेरी जानकारी है इसमें अब तक मैक्सिमम 1500 लोगों तक को जोड़ा जा चुका है एक समय में।
अच्छा।
तो हालाँकि इससे ज़्यादा को जोड़ा नहीं गया और कंपनी ऐसा कोई दावा नहीं करती है, आप जोड़ने की बात करती है कि आप जितने ज़्यादा, जितने भी पार्टिसिपेंट आपके पास हैं आप जुड़ सकते हैं। आप भी अंदाज़ा लगाकर स्क्रीन पर अगर 1500 लोगों को जोड़ा जाए तो वो संख्या अपने आप में ही एक बड़ी सी भीड़ नज़र आएगी।
हम्म।
1500 को ही मैनेज करना एक, एक एडमिट के लिए मुश्किल हो जाता है। तो मेरे हिसाब से 1500 की संख्या भी कम नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
जी।
सर जैसे हमें पता है कि ज़ूम को एक चाइनीज़ इंसान ने बनाया है, लेकिन वो अमेरिका में बेस्ड है, तो Jitsi को किसने बनाया है और कहाँ की कंपनी है ये?
जी। Jitsi का, जिसके, Jitsi का जो निर्माण है वो भारत से में नहीं हुआ था, ये बाहर कैनेडियन कंपनी है जहाँ से इसका निर्माण शुरू हुआ था।
हम्म।
इसके बाद धीरे-धीरे इसका विस्तार बढ़ता गया और आज जिस तरीके से ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर भारत में नहीं हो पाए क्योंकि उस समय में ज़ूम ऐप बहुत तेज़, ज़ूम ऐप इससे पहले से मार्केट में था, इस वजह से उसकी जानकारी भी लोगों को ज़्यादा थी और इसलिए ज़ूम ऐप ज़्यादा फेमस हुआ, भारत में ये फेमस ज़्यादा हो नहीं पाया था।
ओके। सर आ, आ, क्या इसके माध्यम से विद्यार्थियों का शैक्षिक आकलन हो सकता है?
जी बिल्कुल हो सकता है। जब आप एक कक्षा ले रहे हों तो आपको ब-, अ, आपको बहुत ज़रूरी है शिक्षण के दौरान एक शिक्षक के लिए ये पता लगाना कि उसने जो कक्षा में बच्चों को पढ़ाया है, बच्चों से कितना सीख पाए हैं, उसे कितना प्राप्त कर पाए हैं, उसके लिए आकलन करना उनका बहुत ज़रूरी हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब चूँकि कक्षाएँ फेस टू फेस मोड में नहीं हो पा रही हैं तो ऐसे में जो है, अ, बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप ऑनलाइन लें। Jitsi आपको एक ऐसा ऑप्शन देता है जिससे आप उस बच्चे का आकलन करना बड़ा आसान हो जाता है। आप बच्चे को लिमिटाइज कर सकते हैं। एक कक्षा में यदि 40 बच्चे हैं तो आप एक एक बच्चे से पर्टिकुलरली उनकी माइक को म्यूट और अनम्यूट करके उससे डायरेक्ट सवाल करके उससे जवाब ले सकते हैं। यदि बच्चा कहने में असमर्थ है तो आप उसे टेक्स्ट के माध्यम से भी जवाब ले सकते हैं। तो इस तरह से उनका आकलन करना भी आसान हो जाता है।
जी सर, क्योंकि Jitsi बहुत ही ख़ास ऐप है, आपने बताया कि ये Video Conferencing ऐप है और क्योंकि अभी भी हम COVID-19 पैंडमिक से जूझ रहे हैं तो दुनिया भर को Video Conferencing ऐप्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप एक बार फिर से हमें इसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएंगे थोड़ा और विस्तार में, तो अम, शायद हमारे दर्शकों को थोड़ा ज़्यादा समझ आ जाएगा और उन्हें पता चल जाएगा कि ये भी एक ऑप्शन है और अगली बार अगर वो Video Conferencing ऐप कोई ढूंढेंगे तो वो Jitsi का इस्तेमाल करना की कोशिश करेंगे। तो एक बार फिर से आप हमें Jitsi के बारे में बता दीजिए।
मैं Jitsi के बारे में अब एक छोटी सी समरी आपको बता दूं। बहुत दर्शक हों जो शायद जो शायद बाद में जुड़े हों, जिन्होंने शुरुआती चीज़ों को मिस किया हो, तो मैं बता देता हूँ। Jitsi एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। ये आपको मुफ्त में और पेड वर्जन दोनों रूप में मिलता है। लेकिन मुफ्त में जो वर्जन आपको प्राप्त होता है उसमें भी इतने ऑप्शंस हैं जिनसे आप बड़ी ही आसानी से, बड़ी ही सरलता से कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, बड़ी आसानी से किसी भी कक्षा को कर सकते हैं, बड़ी आसानी से बच्चों का, विद्यार्थियों का मूल्यांकन कर सकते हैं, उनके साथ जुड़ सकते हैं। इसके अलावा जब आप पेड वर्जन में जाते हैं तो बहुत इसके अलावा कई सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं, जैसे आप एक ही बार में कई स्क्रीन्स को शेयर कर सकते कर सकते हैं। आप अगर आपके पास पेड वर्जन नहीं है तो आप उसमें सिर्फ एक ही स्क्रीन शेयर करेंगे, पेड वर्जन है तो कई स्क्रीन शेयर कर सकते हैं। आप लिमिटेड पार्ट्स में रिकॉर्ड्स कर सकते हैं, इसमें आप एक बार रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे, आप क्लोज करेंगे, आपको उतना ही पार्ट आपको मिलेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं पेड और अनपेड वर्जन की। लेकिन मेरे मुताबिक मुझे लगता है कि अगर आप Jitsi इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें आप या Jitsi के अलावा कोई भी एप्लीकेशन जब आप इस्तेमाल करते हैं तो जो सबसे पहला सवाल होता है वो होता है सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का। और जैसा हम कुछ वक्त से देख रहे हैं कि साइबर सिक्योरिटी जैसी जो एक नाम है ये बहुत ज़्यादा हमें आजकल सुनने को मिल रहा है। उसका कारण यही है कि इस पूरे पेंडेमिक में सारा विश्व ऑनलाइन आ गया था, कोई भी घर से ही काम कर रहा था, घर से ही सारे बिजनेसेस हो रहे थे, कॉन्फ्रेंसेस हो रहे थे, डील हो रहे थे। ऐसे में साइबर क्राइम को बहुत तेज़ी से बढ़ावा मिला है। Jitsi आपको बहुत हद तक ऑप्शन देता है कि आप अपनी सिक्योरिटी को कैसे जो है सुनिश्चित कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है मेरी राय में Jitsi एक अच्छा ऐप है Video Conferencing के लिए। ये एंड टू एंड एनक्रिप्ट भी किया जा सकता है और साझा भी किया जा सकता है। आप चाहते हैं कि आपकी कुछ बातें बहुत पर्सनलाइज्ड हैं या आप चाहते हैं कि वो संस्थागत ही रहनी चाहिए, बाहर नहीं जानी चाहिए, तो आप उसको भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि कोई ऐसा अभ्यर्थी है, ऐसा कोई पार्टिसिपेंट है जो ऐड हो गया है जिसे नहीं होना चाहिए था, आप आसानी से एडमिन उसे बाहर निकाल सकता है। आप किसी को, आपको किसी को कहना नहीं पड़ेगा कि जी आप म्यूट कर लीजिए, आप अनम्यूट कर लीजिए, आपके हाथ में ही सब चीज़ें हैं, आप, आप सब कुछ कर सकते हैं। आपको विद्यार्थी, कई बार होता है कि अभिभावक विद्यार्थी के घर पे नहीं होता, बच्चों के पास नहीं होता, तो ऐसे में बच्चे को बहुत ज़्यादा अगर टेक्नोलॉजी की जानकारी नहीं है तो वो ना तो म्यूट को समझ पाएगा करना और ना ही अनम्यूट कर पाएगा, ना कैमरा देख पाएगा।
हम्म।
तो ऐसे में क्या है, अभिभावक को के लिए सिर्फ एक निर्देश होता है कि आप बस उसे लॉगिन करवा दीजिए, उसके बाद आप छोड़ दीजिए, बाकी सब शिक्षक देख लेंगे। और वाकई Jitsi एक ऐसा ऐप है जिसमें एडमिन आपके कैमरे को कंट्रोल करता है, आपके माइक को कंट्रोल करता है, आपकी विजिबिलिटीज़ को कंट्रोल करता है। तो इससे क्या है कि अगर बच्चा नहीं भी जानता है तो उसके साथ कक्षा करना, कक्षा में बैठना, उसके साथ कक्षा लेना, शिक्षण और अधिगम जो है ये प्रक्रिया आसान हो जाती है।
जी सर, एक सवाल और, आ, जैसे अभी आपने जितना भी हमें कंटेंट दिखाया Jitsi का, सारा अंग्रेजी में था, तो क्या इसमें लैंग्वेज चेंज करने का आ, कोई भी रीजनल लैंग्वेज या फॉरेन लैंग्वेज चेंज करने का कोई ऑप्शन है?
भारत में फ़िलहाल सिर्फ अंग्रेज़ी भाषा में उपलब्ध है, अन्य भाषाओं में से कई अलग-अलग भाषाओं में इसके वर्जन आ चुके हैं, लेकिन भारत में जो है सिर्फ अंग्रेज़ी भाषा में है ये।
जी। अच्छा सर, एक बार पीपीटी के माध्यम से हमारे दर्शकों को फिर से इनकी डिटेल्स दे सकते हैं?
मैं थोड़ी आसानी से मैं इसको कोशिश करता हूँ कि इसके और अच्छी तरीके से इसको बता पाऊँ।
जी। जी।
Jitsi Video Conferencing के लिए एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। मैंने जैसा कि बताया, ये आपको जो है तीन, जैसे आप जानते हैं कि मार्केट में कितने ही तरीके के अलग-अलग ऐप आ चुके हैं और ऐसे में क्या है कि आपके लिए चुनना कि कौन सा ऐप बेहतर है थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि बहुत सारी कमियां हैं जो गूगल मीट, जूम ऐप और माइक्रोसॉफ्ट फेस करती हैं। Jitsi उनसे कुछ मामलों में बेहतर है। आप जानते हैं जैसे गूगल मीट है, एक बार में आप 100 पार्टिसिपेंट को ऐड कर सकते हैं। जूम के साथ भी यही है। जूम के साथ तो बल्कि बहुत सारी फीचर्स ऐसे आए जिनसे उनकी सिक्योरिटी का भी ख़तरा साबित हुआ था और बहुत सारे ऐसे देश थे जिन्होंने इसको बैन किया हुआ है। अच्छा, अब जान लेते हैं Jitsi क्या है। मैंने जैसा बताया एक ओपन सॉफ्टवेयर है, ये निःशुल्क और भुगतान दोनों रूप में मिलता है। इसके माध्यम से बहुत सारे लोगों के साथ एक साथ जुड़ा जा सकता है। इससे पहुंचने के, इसके इस्तेमाल करने के दो तरीके होते हैं, Jitsi मोबाइल ऐप द्वारा और लैपटॉप तथा कंप्यूटर के लिंक द्वारा। ठीक है। अच्छा, फिर कैसे जोड़ सकते हैं हम, कैसे इस पर ऑनलाइन शिक्षण संभव हो सकता है, कैसे इसमें सम्मेलन कर सकते हैं, कॉन्फ्रेंसेस कर सकते हैं। बहुत आसान है। आप बड़ी अगर आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो बेहतर है कि आप मोबाइल ऐप इस्तेमाल करें, और अगर आप लैपटॉप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं तो आप लिंक का इस्तेमाल करें। जैसे आप इस्तेमाल, आप लिंक पे क्लिक करेंगे आपको होम पेज ही आएगा। अपनी मीटिंग या अपनी कक्षा का यहाँ पर विषय या नाम लिखिए। नाम लिखिए, जैसे आप आगे बढ़ेंगे आप पार्टिसिपेंट अपना नाम ऐड करेंगे। नाम लिखने के बाद ही वो सीधे मीटिंग में ऐड हो जाएंगे। ऐड होने के बाद जैसे मैंने बताया, इसमें आप चैट कर सकते हैं, इसमें आप स्क्रीन को शेयर कर सकते हैं, आप हैंड रेज कर सकते हैं, आप म्यूट कर सकते हैं, आप फ़ोन, अब अगर आपको लीव करना हो तो आप लीव भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपका कैमरा स्टार्ट न हो तो आप उसे बंद रख सकते हैं, या आप चाहते हैं आप विजिबल हो तो आप इसको दे, आप इस पर कैमरा स्टार्ट भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप अन्य पार्टिसिपेंट्स को भी ऐड कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। आप इस लिंक को कॉपी करके आप किसी भी सोशल मीडिया के साइट के ज़रिए आप इसको शेयर कर सकते हैं। पार्टिसिपेंट बस उस लिंक पे क्लिक करेंगे और ऐड हो जाएंगे। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन हमारे पास सुरक्षा का आता है, जो बहुत ज़रूरी ऑप्शन है। आप चाहते हैं कि इसके अंदर कोई अन्य व्यक्ति ऐड ना हो और अगर कोई ऐड हो रहा हो तो पहले आपकी परमिशन ले, तो आप यहाँ पर इसको टिक कर दीजिएगा। दूसरा ऑप्शन आता है कि अगर आप आप चाहते हैं कि बार बार आप ऐड पार्टिसिपेंट करने के बाद आप चाहते हैं कि बस वो पासवर्ड डाले और ऐड हो जाए, मुझे मेहनत ना करनी पड़े, तो ऐसे में आप पासवर्ड भी डाल सकते हैं। तीसरा, आप चाहते हैं कि एंड टू एंड एनक्रिप्टेड रहे तो उसके लिए भी आप इसको क्लिक कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन आता है अन्य विकल्पों का। अन्य विकल्पों जैसे आप क्लिक करते हैं उसमें आपको ढेर सारे Jitsi के फ़ायदे नज़र आते हैं जो आपको अन्य जो भी Video Conferencing है, एप्लीकेशंस है, उसमें आपको नहीं मिलती हैं। जिसमें आपको सबसे पहले ऐड करेंगे, जिसमें आप जो है सबसे पहले अपना प्रोफाइल लिखेंगे, आप अपनी जो वीडियो की क्वालिटी है उसको भी मैनेज कर सकते हैं। ऐसे में होता यह है कि कई बार कि कनेक्शन बहुत स्लो होता है, वीडियो क्वालिटी कम होने की वजह से जो है पार्टिसिपेंट का जो है कनेक्शन टूट जाता है, तो एडमिन उसे बड़ी आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। वह मैनेज वीडियो पर जाए, उसमें अलग अलग क्वालिटी दी गई है, 140p करना चाहता हो, 720p करना चाहता हो या फिर फुल एच डी में करना चाहता हो, तो उसके इसमें कई सारे ऑप्शन मौजूद हैं। तीसरा ऑप्शन जैसा कि आप देख पा रहे हैं व्यू फुल स्क्रीन का है। आप क्लिक करेंगे, आपके सामने आपका जो स्क्रीन है वो पूरा आपकी वीडियो और इस Jitsi ऐप से जो है भर जाएगा। सामने आपको सिर्फ Jitsi ऐप का ही नज़र आएगा, सारे पार्टिसिपेंट आपको नज़र आएंगे। स्टार्ट लाइव स्ट्रीम, आप अगर चाहते हैं कि इस वीडियो की, इस इन चीज़ों की अगर आप चाहते हैं कि इसको लाइव किया जाए तो आप इनको जो है लाइव भी कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपका जो भी मीटिंग चल रही है वो मीटिंग देश भर में या दुनिया भर में लोगों तक पहुंचे, तो आप उसको क्लिक करके आप YouTube लाइव के ज़रिए, Facebook लाइव के ज़रिए आप सारे विश्व के साथ जुड़ सकते हैं। ये एक बहुत बेहतरीन ऑप्शन है जो आपको गूगल मीट और इन चीज़ों में इतनी आसानी से प्राप्त नहीं होता है। इसके अलावा अगर पार्टिसिपेंट चाहें कि जो भी मीटिंग्स हो रही हैं या जो भी कॉन्फ्रेंस हो रहा है या कक्षा चल रही है वो उस कक्षा को सुरक्षित रखना चाहें तो वो उसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। ठीक है, रिकॉर्ड करने से उनसे ये होगा कि भविष्य में उस वीडियो का इस्तेमाल वो रेफरेंस के लिए या अधिक शिक्षा के लिए या ज्ञानवर्धन के लिए, ज्ञान संवर्धन के लिए इस्तेमाल करना चाहें तो वो कर सकते हैं। या और कोई डाउट अगर होता है और शिक्षण के दौरान तो वो इस वीडियो आप वीडियो स्टार्ट करके अपनी कक्षा को दोबारा से देख सकते हैं। ये ऑप्शन आपको फेस टू फेस मोड की कक्षा में प्राप्त नहीं होता है। जब आप ऐसा करते हैं तो इससे शिक्षक का भी कार्य कम होता है और विद्यार्थी अधिक अधिक जो है संवर्धित होता है, अपने ज्ञान को अधिक बढ़ा पाता है, वो और अधिक टेक्नोलॉजी का, तकनीक का इस्तेमाल कर पाता है। इसके अलावा आपको लगता है कि आप शिक्षक अध्यापक के लिए या किसी विद्यार्थी के लिए उसे लगता है कि वह किसी वीडियो के माध्यम से अपनी बात कहना चाह रहा हो और वो वीडियो डाउनलोडेड ना हो करके YouTube में है, तो वो उसे डायरेक्ट YouTube से भी वीडियो को प्ले करके बच्चों के साथ शिक्षण अधिगम का की प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छा माध्यम है क्योंकि हमारे पास इतना स्टोरेज नहीं होता कि हम हर तरीके की वीडियो को रख सकें, लेकिन YouTube से आप सीधे जाएं, लिंक पे टाइप करें, YouTube की सारी वीडियोज़ आपके सामने उपलब्ध हो जाती हैं।
इसके अलावा कई बार होता है कि जो भी आप बात कह रहे हैं, कहते समय आपके बैकग्राउंड में बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही होती हैं। ये ऑप्शन आपको अन, अलग अन्य जितने भी विकल्प हैं Video Conferencing के, उसमें आपको नहीं मिलता है। तो इसीलिए ये ऑप्शन सब बहुत बेहतरीन है कि आपका बैकग्राउंड ब्लर हो जाए और बस आप नज़र आए। हम भी कई बार हिचकते हैं, हम ऐसे माहौल में ऐसी जगह मौजूद है जहाँ पर अर्जेंट मीटिंग करनी है और हम नहीं चाहते कि बैकग्राउंड की चीज़ें नज़र आएँ, तो हम फिर उसको ब्लर कर सकते हैं। इसके बाद जो ऑप्शन है, इसके बाद जो ऑप्शन है वो है सेटिंग का, जिसमें सेटिंग पे क्लिक करते ही आपके सामने ये एक नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे आप ओपन करते हैं इसमें डिवाइस की सेटिंग है, आप इनमें क्या-क्या डिवाइसेस ऐड या इसको हटाना चाहते हैं, आप कैमरा करना चाहते हैं तो कैमरा भी कर सकते हैं, माइक्रोफोन और ऑडियो आउटपुट के लिए स्पीकर का इस्तेमाल करना चाहें तो अटैच करके इसको आप कंटिन्यू कर सकते हैं। इससे आपको आपकी जो मीटिंग है उसको और बेहतर बनाने में सहायता मिलती है। और आपको लगता है आप इसको ट्राई करना चाहते हैं तो आप प्ले टेस्ट साउंड भी कर सकते हैं, जिससे आपको ज्ञात होगा कि आपने जो भी अलग सी चीज़ें ऐड की हैं वो इसमें प्रॉपरली कार्य कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। दूसरा है प्रोफाइल का, जो भी पार्टिसिपेंट होंगे वह अपना नाम और ईमेल आईडी इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे एडमिन के पास और उस मीटिंग की पूरी डिटेल आ जाती है कि कौन-कौन इस मीटिंग से जुड़ा हुआ है। इसके बाद कैलेंडर है, ये बहुत अच्छा, अच्छी, अच्छा एक ऑप्शन है जिसमें यदि एक कोई क्लास अभी हो रही है, मुमकिन है उसकी अगली क्लास कब होगी, तो उसके लिए एडमिन जो है एक कैलेंडर तैयार कर सकता है और वो कैलेंडर बच्चों के साथ शेयर कर सकता है। शेयर करने से बच्चों के पास ये जानकारी आ जाती है कि आखिर अगली क्लास जो है वो कब होने वाली है, या इस विषय से संबंधित जो चर्चा है या कॉन्फ्रेंस है वो कब होने वाला है, हम उसे शेड्यूल कर सकते हैं। लेकिन बहुत ज़रूरी है इसके लिए कि साइन इन करना बहुत ज़रूरी है। आपके पास ईमेल आईडी या फिर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट की आईडी होनी बहुत ज़रूरी है। इसके बिना आप ये कर नहीं पाएंगे, क्योंकि और ये शेयर भी अगर आपको करना है तो केवल उन्हीं लोगों के साथ करना है जिनके पास जीमेल और या फिर माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होगा, ये सिर्फ उनको ही शेयर किया जा सकता है। इसके अलावा मोर का ऑप्शन है जिसमें आप जो है प्री मीटिंग स्क्रीन को इनेबल कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है म्यूट एवरीवन। बहुत मुमकिन है कि ऐसे जब आप, जैसे मैंने बताया कि एक, एक ही समय में आप 1500 से भी अधिक लोगों को जोड़ सकते हैं, तो मुमकिन है किसी का स्पीकर स्टार्ट हो, किसी का स्पीकर बंद हो, तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप सिर्फ उसी की बात सुने जिसको एडमिन चाहता है कि वह बोले, जो बोलना चाह रहा हो, पीछे की आवाज़ें ना आए या अन्य प्रतिभागियों के उसके अंदर कोई दखल अंदाज़ी ना हो। तो इसके लिए एडमिन के पास बहुत अच्छा ऑप्शन होता है कि वह सभी को म्यूट कर दे।
इस तरह म्यूट करने से एक फ़ायदा ये भी रहता है कि अन्य प्रतिभागियों से जो है उम्मीद की जाती है कि वो जो पेशेंस दिखाए अपने, अपनी जो है सब्र की सब्र दिखाए उसको, ताकि जो है जब उनका समय आए तो तसल्ली से अपनी सारी बातों को तकसीम में तसल्ली से बता पाए। स्पीकर स्टैट्स, स्पीकर स्टैट्स आपको किसी भी अन्य वीडियो में वीडियो कॉल की जो जितनी भी आपको एप्लीकेशंस मिलती हैं उसमें स्पीकर स्टैट्स नहीं मिलता है आपको। आप नहीं बता पाएंगे कि आप अगर आप जी गूगल मीट का इस्तेमाल कर रहे हैं या फिर अगर आप माइक्रोसॉफ्ट मीट का इस्तेमाल कर रहे हैं या अगर आप जूम टीम का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप स्काइप का कीजिए, चाहे आप WhatsApp कॉलिंग कर लीजिए, चाहे आप जितने भी वीडियो कॉलिंग एप्लीकेशंस हैं उसमें कोई भी ये नहीं बता सकता है कि सामने वाले ने मुझसे जितनी देर बात की वह उसका समय सीमा कितनी थी उसकी।
हम्म। हम्म।
आप यहाँ इसके ज़रिए आप उसे लिमिटाइजेशन उसका उसको सीमित कर सकते हैं कि जी आपको पाँच मिनट का ही समय दिया जा रहा है, इससे अधिक आपको नहीं दिया जाएगा।
हम्म। जी।
तो ऐसे में यूँ होगा कि सामने वाले को भी पता रहता है कि मुझे कम बातों कम समय में ही ज़्यादा बात करनी है, तो इसके लिए वह समय का ध्यान रखते हुए अपनी बात को कह पाएगा और अन्य प्रतिभागियों को भी अपनी बात कहने का मौका मिलता है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा एडमिन के पास भी वो पूरा खाका और रिकॉर्ड होता है कि एक व्यक्ति ने इस मीटिंग के दौरान कितनी बातें कही हैं, वह उसको रिकॉर्ड करके रखेगा कि इतने लोगों ने इतने समय में ये ये ज़रूरी बातें की हैं।
हम्म।
एंड मीटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा लीव जो है feedback लीव कर सकते हैं, feedback दे सकते हैं, जिसमें आपको एक से लेकर पाँच स्तर की जो है आपको feedback होगा। आप स्टार दे सकते हैं कि भाई आपकी जो मीटिंग रही वो किस स्तर की थी, कितनी बेहतर थी, उसकी क्या क्वालिटी रही, उसके लिए आप feedback भी दे सकते हैं। व्यू शॉर्टकट्स, व्यू शॉर्टकट जब आप क्लिक करते हैं तो इसमें आपको कीबोर्ड का इस्तेमाल करना होता है और प्रतिभागियों को काफ़ी तकनीकी चीज़ों की जानकारी लेनी आवश्यक हो जाती है। यह बहुत हद तक एडमिन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि कई बार जब आपके पास 1500 की एक बड़ी भीड़ आपके सामने मौजूद हो और आपके पास इतना समय नहीं होता है कि आप एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की पूरी बात सुनें, आपको एक व्यक्ति से बात करते करते जो 1500 में लिस्टेड है आपको सीधे वहाँ पहुँचना है, तो आप स्क्रॉल करने में टाइम वेस्ट नहीं करेंगे।
हम्म। हम्म।
आपके पास शॉर्ट की कमांड होगी, आप जैसे शॉर्ट की कमांड पे क्लिक करेंगे आप सीधे उस व्यक्ति तक पहुंच जाएंगे। या फिर आप चाहते हैं कि किसी 990 सीरियल के नंबर के व्यक्ति को आपको म्यूट करना है, आप शॉर्ट की कमांड करेंगे, सीधे वो व्यक्ति आपके सामने प्रस्तुत होगा, आप उसको म्यूट कर सकते हैं, आप उसकी वीडियो को रोक सकते हैं, आप उसको एग्जिट भी कर सकते हैं।
हम्म। जी।
तो शॉर्ट की कमांड जो है ज़्यादातर फ़ायदेमंद रहती है एडमिन के लिए, विद्यार्थियों के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं होती है। विद्यार्थी तो केवल अपना जो अध्यापक जैसा बताएगा, जो उसको शिक्षण के दौरान कार्य चल रहा है, जैसा वो शिक्षण दे रहा है, प्रदान कर रहा है, वैसा ही उसको फॉलो करना है। लेकिन यह एडमिन के लिए या अध्यापन के लिए बहुत ही ज़रूरी ऑप्शन है।
हम्म।
इसके अलावा लास्ट में आता है आपका हेल्प। अगर कुछ जो भी ऑप्शन इसमें मौजूद हैं और आपको लगता है कि ये ऑप्शन काफ़ी नहीं है, कुछ और भी सहायता की आपको ज़रूरत पड़ती है, तो आप इस हेल्प पर क्लिक करके ऑनलाइन हेल्प ले सकते हैं। Jitsi की कस्टमर केयर आपके साथ आप जो है लाइव चैट कर सकते हैं, उनके साथ Video Conferencing कर सकते हैं, उनके साथ बात कर सकते हैं, अपनी समस्या के लिए आप उनको मेल कर सकते हैं। तो वो एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप इस आपको इसमें कुछ चीज़ समझ नहीं आ रही हैं तो आप उनसे सीधे हेल्प पे क्लिक करके सहायता ले सकते हैं।
जी। जी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सर, आपने हमें Jitsi के बारे में बताया, हमारे दर्शकों को बहुत कुछ Jitsi के बारे में आज पता चला, मुझे भी नहीं पता था। तो अब हम कोशिश करेंगे कि अगली बार जब हमें Video Conferencing की अच्छी क्वालिटी चाहिए हो, वीडियो कॉलिंग की, तो Jitsi डाउनलोड की करें। एक बार फिर से आपका धन्यवाद।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
न नमस्कार। धन्यवाद आप सभी पार्टिसिपेंट्स का भी, आपने ये कार्यक्रम देखा, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। और ऐसे ही हमारे कार्यक्रम आप देखते रहिए। थोड़ी देर में हम हाजिर होंगे एक और ख़ास कार्यक्रम लेके, सहयोग। और अगर आपके पास कोई सवाल है किसी से भी जुड़े हुए, Jitsi से जुड़े हुए या फिर हमारे सहयोग के किसी भी कार्यक्रम से जुड़े हुए, तो आप हम तक पहुंचा सकते हैं हमारे YouTube चैनल के ज़रिए NCERT OFFICIAL। उसके लाइव चैट बॉक्स में अपने सवाल लिखिए और हम तक पहुंचा दीजिए। और थोड़ी देर में सहयोग का जो शीर्षक होगा वो होगा टिप्स फॉर एग्जामिनेशन प्रिपरेशन भाग दो। तो एग्जामिनेशन की तैयारी आ, आप सभी कर रहे होंगे और बहुत ज़रूरी भी होती है। उस दौरान बहुत कुछ होता है, आ, बच्चे नर्वस होते हैं और एंजाइटी होती है, उन्हें कुछ मदद चाहिए होती है कि आखिरी मिनट पे तैयारी कैसे करें, और भी बहुत कुछ होता है। तो इसी बारे में हम चर्चा करेंगे, थोड़ी देर में वापस आएंगे। और आप देखते रहिए पीएम ई विद्या के चैनल्स और सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान भी रखिएगा। नमस्कार।